Study Himachal की एक और सीरिज में आपका पहत स्वागत है Himachal परदेश पब्लिक सर्विस कमिशन के द्वारा नोटिफकेशन जारी की गई है जिसमें वकैंसी जारी हुई है Himachal परदेश, Transmission Corporation Limited under the Department of MPP and Power इसके अंडर वकैंसी जारी हुई है जहां पर टोटल साथ पोश्ट है Unreserved की दो, SC of Himachal परदेश की एक, OBC की एक, Unreserved X-Serviceman की बात करे तो एक EWS की बात करे तो उसकी वी एक वकैंसी जारी हुई है और भी आप चेक कर सकते है Unreserved, Visually Impaired of Himachal परदेश की वी एक वकैंसी जारी है यह है जो पोश्ट है, Civil Engineer की है Assistant Engineer की, आप चेक कर सकते हैं इसके रिगार्डिंग पहले बता दूँ, फोम भरने की डेट बता देता हूँ वो है 25 जून 2021 से लेके, 21 जुलाई 2021 तक देखिए जो वकैंसी जारी हुई है, वो हुई है MPP and Power, जो HPP, TCL की आता है Under Assistant Engineer की है, Civil की साथ पोश्ट है Unreserved की दो आप चेक कर सकते हैं, Payscale भी आप चेक कर सकते हैं Qualification की बात करें, तो qualification आपको चाहिए, Civil Engineering चाहिए Civil Engineer है, 55 प्रतिशत माक्स के साथ General Category के साथ तो आप इस form को भार सकते हैं In Case of SCST, Internal Candidates of HPP, TCL ठीक है, यह चेक कर सकते हैं, उनके लिए यह पढ़ सकते हैं कि SCST, Internal Candidates of HPP, TCL and from a Recognized University Institution of India AMIE shall be Recognized for Internal Candidate who were enrolled 35-2013 इस चीज के बारे में आप देख सकते हैं, और भी बहुत कुछ है 18-45 के बीच में age आपकी होनी चाहिए तो आप इस form को भर सकते हैं Form भरने की date बता दी है, मैंने जर्नल category की EWS की बात करें तो 400 है BPL केंडरी EWS हत्ते है तो उनकी 100 है SCST, OBC की भी 100 है X-Service-Mine of Himachal Pradesh की बात करें तो उनकी 9 फीस है तो यह बताने के लिए था और बता दू एक्जाम की जो प्रोसेस है सेलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो screening होगा, pre-exam होगा फी personality test होगा आपका एक interview type तो वो भी आप check कर सकते हैं अगे देखे तो तो स्लेवस की बात करें तो इसमें जो question है देख सकते हैं यह वाली line मैं पढ़ने वाला हूँ स्लेवस की बात करें तो इसमें objective type screening test होगा paper 1 में 100 question आएंगे, 2 hour के होगे जहां पर 80 question होगे, multiple choice question B.E.B.Tech जो civil engineering की है ठीक होगे, 10 question होगे general knowledge के, जो हिमाचल प्रदेश के general knowledge के question होगे and 10 question होगे, national and international affair के G.K. के question भी हो सकते है, current affair भी हो सकते हैं यह इस लेवस था, और आपको बता दू एक चीज जो form भरने की डेट है 25 June 2021 से लेके 21 July 2021 तक इस form को भर सकते हैं रात को 12 वज़े से पहले, thank you and have a nice day God bless you all, bye bye